और वहें लोगसभा चुनावों के बीच प्रत्याश्यों के नामों का एलान जारी है इस बीच खल बीजेपी ने साथ उम्मिदवारों के नाम की लिस्ट जारी की है जिसमें बलिया से सीटिंग एमपी विरेंदर सिंग मस्त का टिकेट काट कर उनकी जगा पूर्वर प्रधा चुनाव में कुछ कमी रह गई थी लेकिन हमने उससे सीख लिया है कि और इस बार तीसरी बार बलिया से कमल खिलेगा वहीं नीरत शेकर ने समाजवादी पार्टी पर निशाना भी साधा और कहा कि सपा को घमंड है वो अती उत्साह में है पहले वी सांसद रहे हैं पहले और इस बार में क्या चुनोती रहेगी चुकि आप 2009 में सपा से लड़े थे इस बार बीजेपी से लड़ने जा रहे हैं तो क्या चुनोती रहेगी सपा भी इस बार कॉंग्रेस से साथ गड़ बंदन में है मैं पहले जैसे कहा चुनोती तो हर चुनाव चुनोती होता है लेकिन एक व्यक्तिकत संबंद भी होते हैं जो मेरे बलिया और गाजीपूर में व्यक्तिकत संबंद बने है जो किसी पार्टी लाइन पे नहीं है जो लोगों ने अपना स्ने दिया है और जो बीजेपी का पर परिवार है। मैं तो यह कहूंगा कई ऐसे लोग हैं ऐसे मददाता हैं जो किसी भी पार्टी में हो अपना शने और आशिराद मेरे साथ हमेशा उनका रहता है। क्यों कि व्यक्तिकत लगाव जो उनका है। मैं साथ साल आठ साल के करीब सांसद रहा लोकसभा का। उसके है कि जाती धर्म से उपर उठकर लोग अपना असने और आशिराद मुझे देंगे मुझे इसका पूरा विश्वास है। बड़ी लेगेसी आपके साथ है। लेकिन 2022 की विदान सवच चुनाओं में दिखा गया है कि बलिया से अनकूल परडाम नहीं आया थे। कि इस बार लोग सवच में हम लोग ने लगातार काम किया है और लोगों में अपना विश्वास और जगाए है। लोग सवच के चुनाओं और विदान सवच में थोड़े फार्क होता भी है। आप सब जानते हैं लेकिन मुझे पूरा विश्वास है लोग वहां के अपना सने बारती जनता पार्टी को देंगे और जो जो विधान सवच कुछ कारणों से कम रहे गई। मैं पार बार कहूंगा अब नए साथी भी आएं जिनसे और हम लोगों को ताकत मिली है। मिलेगी और मुझे पूरा विश्वास है कि भारी मतों से बल्या का लोग सवाम लोग जी आत्मिश्वास होना ठीक है, घमंड होना बहुत खराब है किसी व्यक्ति के लिए। 2019 में मैं उसी पार्टी में था और जब लोग कहते थे कि हम लोग 70 सीड जीत रहे हैं तो मैं ये कहता था उनसे कि धरातल पे कहां आएं आप लोग। मैं राजनीती में हमेशा जो धरातल पे काम करता है, जो कहता है और वो करके दिखाता है वही व्यक्ति चुनाव जीतता है, आप कहते रहे हैं कि आप सब को हरा देंगे, तो आप उननीस में भी कहते हैं थे सब हार जाएंगे और आप सब जीत जाएंगे, लेकिन जो निर्ने वहां के लोग, उतरप्रदेश के लोग देंगे, वो सर्मानने होगा, यह आप तैह नहीं करेंगे, कौन कहां जीतेगा, यह वहां के मद्दाता, वहां के लोग, वहां के जो वोटर है, वो तैह करेंगे कि वो जानते हैं कि कौन किसने उनके लिए काम किया है, कौन उनके सुख दुख में कड़ा है, कौन दे प्रगति उन्नती के लिए काम किया है। वो लोगों को पता है। इस देश का वोटर को आप यह समझे कि भावक्ता में बह जाएगा। वो अब नहीं है। वो जानता है किस व्यक्ति ने इस देश के लिए काम किया है। इस देश के सम्मान के लिए काम किया। आप देख लिए है मैंनी बोलता पचासो ऐसी चीजन जो मैं गिना सकता हूं कि जो पहले हुआ नहीं जो आज होने के आप हमेशा एक बात हमारे विरोधी कहते हैं हमनने Expressway बनाया आपने एक Expressway का एक चीज बनाया आज उत्तरपरदेश में पाँच Expressway बन रहे हैं जो पूरा उत्तरप्रदेश को जोड रहे हैं, आज रेलवे के इतना काम हुआ है, आज मेडिकल कॉलेज उत्तरप्रदेश में बने हैं, आज जो धरातर एक किसी को यह नहीं देखा गया, कि इस वेक्ति को आवास मिलना चाहिए, यह जाती का तो इसको मिलना चाहिए, इसको के बारे में सोचा, जबके मानी प्रधान मंत्री ने किसान सम्मान इधी शुरू की, तो किसी व्यक्ती ने ऐसी चीज कभी सोची थी, कहते हैं कि बस 6,000 रुपे साल में, यह बहुत बड़ी चीज है एक किसान के लिए, जिसके बारे में किसी ने कुछ नहीं सोचा, उनको नहीं दिया, आज मानी प्रधान मंत्री ने किया है, इसलिए किसान इस देश का मानी प्रधान मंत्री के साथ खड़ा हुआ है, और इस सब चीजे हैं हमको जीत देनाने के लिए बहुत है, बीजेपी ने अपने मौझूदा सांसा बिरें सिंग मस्थ का टिकर काड़ कर आपको टिकर दिया है, कितनी बुड़ चुनोती होगी आपको सामने हैं, कोई भी चुनाव एक चुनोती होता है, उसको साधारन उस पर नहीं लेना चाहिए, और आदरनी मस्थ जी हम लोगे बड़े भाई हैं, और उनका आशिरवाद मेरे साथ हमेशा रहा है, पिता जी के पूरा विश्वास है, जो काम आदरनी मस्थ जी ने शुरू किया ता उनको भी मिने पूरा करना चाहूंगा, और जो विश्वास ने तिद्श ने दिखाया है, मेरा यही संकल प्रहेगा, कि विश्वास को मैं कम ना होने दू, मुझे पूरा विश्वास है, बलिया के है उनका कि जो अधुरा रहे वह आप पूरा करेंगे पिता जी के बहुत सारे सपने थे बल्या को लेकर पहले पिता जी ने जिस तरह आखिरी टर्म में उन्हें 2004 में जो जुनाव जी थे उसके बाद उनके मन में एक संकल्प था कि बल्या के लिए जो कर नहीं पाए अगले आ और उस काम में वो काम करने वाले थे तब तक उनके दिहान तो गया उसके बाद में चुनाव में लड़ा और में जीता हम लोग ने प्रयास किया लगातार उन सपनों को पूरा करने का उसमें कुछ काम हुए है लेकिन अभी भी कई काम हैं जो रह गए हैं जिनको पूरा भी जो विश्वास था उसको और बढ़ा दिया है कि प्रधान मंत्री है तो ये काम जरूर होगा आज हम लोग चाहते हैं जो हमारे नौजवान साती हैं उनको काम अपने जिले में मिले वो दिल्ली, बंबाई, कलकत्ता जाते हैं वो चाहते हैं मैं चाहूंगा हम लोगा मेरा जो स